गुड आफटन चोटी के दिन भी आप लोग को बुला लिया मैंने चलिए सो सबसे इंपॉर्टेंट सेग्मेंट है मेंटर्शिप और मेंटर्शिप क्या होता भी आप लोगे से कई लोग मेरे साथ वम बूस्टर बैच में जुड़े होंगे मैंने कुछ इसमें पांस टूल सिखाया थे राइट तो जैसा इसमें एक चीज़ दी हुई है मैं पहले बताना चाहूंगा कि लाइफ में क्या होता एक कांटिन्यूटी चाहिए अच्छा यह बताओ आप लोगा एक्स्पीरियेंस क्या रहा आप सबसे पहले आप बताएं चलिए आप बताईए हूं कि डैरी आप नहीं कर पाते थे मैनेज्ट ठीक है और उस पर आपने काम किया आप क्या आपने दिन को परसेंटेज में बता सकते हो कि आज मेरा दिन इतना परशेंट रहा इतना परसेंट रहा यहां तक पहुंच्छे एक技न कैसा वीक में कौन-कौन सी ऐसा लगता था कि हम 8 गंड़े या 9 गंड़े पढ़ रहेंगा सहलीमि, लोगों के question पर मैंने ये batch बनाया था, booster is of productivity का मतलब होता है कि हमारे पास time frame बिल्कुल limited होता है, we are very limited, हर किसी के पास, 24 गंटे आपके पास भी है, मेरे पास भी Bill Gates के पास भी हैं, और इस बार का जो आई ये stopper होगा, उसके पास भी हैं, लेकिन इस time को हम लोग बड़े गलत नजर ये से देखते हैं, मैंने उसमें एक चीज सिखाई कि use time को एक व्यक्ति की तरह लो, use time as a person, तो किसी person को treat करते हैं जैसे वैसे ही time को treat करना पड़ता है, तो productivity booster में मैंने सबसे पहले यही चीज़ आप लोग को बताई थी, कि आप किस तरह से as a time blocking method, emotion blocking method और productivity कैसे बढ़ा सकते हैं, अब time जब आपके पास limited है, तो दूसरा तरीका क्या है मुझे अपने competitor से आगे जाने का, दूसरा तरीका क्या है, कि मैं work done बढ़ा दूँ, WD अपनी बढ़ा दूँ, यानि मैं कम समय में ज़ादा काम कर लूँ, ज़ादा orientation के साथ काम करूँ, focused रहूँ, तभी मेरा जो है वो output निकलेगा, same चीज हमने यहाँ पर किया, same चीज, हमने क्या किया, कुछ tools मैंने develop किये, और tool के हिसाब से, एक होता है कि हम जब motivation lecture में जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, बड़ी-बड़ी बाते करते हैं, बढ़ी मेहनत से पढ़ाई करो, अंदर आग होनी चाहिए, जुनून एक आद स्टोरी उस्टोरी हो जाती है, बट actually में life जो होती ना, जुनून पर केबल नहीं चलती है, ठीक है, क्योंकि ये जुनून जो होता, वो जैसे नहीं हायाबूसा गाड़ी होती है, तो हायाबूसा की तरह होती, वो जैसे आप जब उसको स्टार्ट करते हैं, व्रूम व्रूम बड़ी आवाज करता है, अब बड़े टेशन के साथ भी आप उसमें जाते हैं, लेकिन होता गया है, उसका एवरेज बड़ा खराब होता है, वो पता चला अंदर टंकी में तेल नहीं है, थोड़ी दूर गया भाईया, धक्का देना तो, तो motivation is like that, लाइफ जो होती, वो टूल्स पर चलती है, तो productivity booster में हमने टूल्स को डवलब किया, टूल्स के इसाब से, महला मैं कैसे देखूगा, मैंने कहा कि बटा, आपको एक दिन बहुत अच्छा होना चाहिए, कैसे? आपके टाइम को बचाना चाहिए, कैसे? तो मेरा टाइम कौन किल कर रहा है, मुझे नहीं पता, मुझे अपनी जिंदगी के दो घंटे ऐसे निकालने चाहिए, जो मैं, जैसे मैंने कहा कि, अच्छी चीजों की habit डालो, आपको बच्पन से सिखाया गया होगा, कैसे? और किस ने किया? मैंने अपनी इस्टोरी खुद बताई, कि देड़ महीने मैंने अपने अंदर क्या चेंज किये? तो अगर मुझे वो टूल्स बता चल जाए, तो मेरे लिए वो काम करना आसान होगा. तो जो mentorship है basically, जो हम लोग मार्क दर्शन के नाम से लेकर आ रहे हैं, वो basically यह ही है. यह सभी अपने अपने बहुत बड़े expert हैं इस काम के, और खुद इसमें मैं इसको जो है NLP के साथ लेकर जा रहा हूँ. So mentorship is a totally different thing. एक होता है counseling और एक होता है mentorship. Mentor का का काम क्या होता है? Neural Linguistic Programming, यानि आपके दिबाग को पढ़ना मेरा काम है. और कई बार ऐसा होता है कि आप मुझे बिना कहे, वो आपकी problem मेरे तका जाती है, और मुझे पता होता है कि अगला step में ये problem इसको होने जा रही है. और जो उसका solution दे देता है, वही हमारा काम आसान हो जाता है. तो इस mentorship के साथ आप जुड़ें, और भविश्च में जिसे इसमें एक missed call है, आप missed call पे फोन करें उसमें simply, और वहाँ पर जो भी चीज़े हैं वो आपको इसके साथ आपको manage हो जाएगा. अब हम आजाते हैं दूसरी चीज़ पर, आज का seminar हम शुरू करते हैं और सबसे important है, मैंने आपसे कुछ question पूछे थे, आईस बनने के लिए कितने लोग हैं तैयारी कर रहे हैं इस समय? कितने लोग करना चाहते हैं? चाहते वाले भी हैं? ओके, अभी क्या कर रहे हो चाहते में? अभी कहा हो? अभी school खतम हुए हैं, colleges खतम हुए हैं, you are doing job, और? वो चोटा बच्चा पीचे भी है, हाँ, ओके, आगे, first year, सो क्यों लगता है? दोनों लोगों से बात करते हैं, ठीक है, पता हो कि यह तो हम आएक दूसरे से बात करते बात में बड़ा मेरे उपर इल्जाम लगे, जब पिछली बार मैं यहां सेमिनार लेकर गया, बड़े इल्जाम लगे, क्या हुआ? कई बच्चों ने क्या, सर आप बड़ा हस-स के सेमिनार ले रहे थे, ओनलाइन में आप नहीं लेते, यह कई बच्चों ने मुझे मैसेज हो, तो समझ में नहीं आता है, तो चलो खर, आगे बात करते हैं, तो क्यों लगता है कि तुम्हें UPSC की प्रपेशन करनी चाहिए, यही से मेरी क्लास शुरू हो जाएगी आज, हाँ, बोलो, उनसे, तुम वो, तुमने ले रख, फ्रेंचैजी ले रखी है, अच्छा, हाँ अब छोटा बच्चा है अब एकदम, हाँ, बता बिटा, हाँ, सिर्फ, बहुत प्यारी बात कह दी, मेरे आज की क्लास का सबसे इंपोर्टन संटेंस यही है, हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, साबाज, सिर्फ सोचा भर है, चलो, अरे वाँ, क्या बात कह दी है इसमें एक गंडा बोल सकता हूँ, सिर्फ सोचा भर है, चलो, बहुत बढ़िया, तुम्हें तो मेंटरशिप की सबसादा जरूरत है, हाँ, और कोई, हाँ, बताए जनाब, 12 पास किया आपने, क्यों आपको लगता है, इंट्रेस्ट, चलो, दूसरा पॉइंट लिखते हैं, इंट्रेस्ट हो तुम्हारा बहुत कुछ में था, लाल सिंग चड़्धा में भी होगा, इंट्रेस्ट, हसने की बात नहीं, बात अच्छी कह रहा है, हाँ, बोलो, इंट्रेस्ट, और, और कल को इंट्रेस्ट बदल है तो, कोई और इंट्रेस्ट का आ जाए, फिर, इंट्रेस्ट बदलता रहता है, जिंदगी में, जब कोई चीज इंट्रेस्ट की होती है, ठीक है, तो इंट्रेस्ट बदल जाता है, इंसान का, फिर कोई दूसरा आ जाता है, फिर दूसरा इंट्रेस्ट हो जाता है, तो इ यह जोंगोज संषाइटोर्ट है अगर तुम्हें सुसाइटी में प्रोग्रेस लेकर आना ये करना तो यह जोंगरो वह गेर चोह बोगिळ के और अ जूして हो न जो कि बात करो खुल के बात करो यह सो जान वारा अट रही है लुज आ ए यू घराऀय चला है। बोलो बोलो ओके तो यू कें जॉइन पॉलिटिक्स ना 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 इनिशियल से ही पॉलिटिक्स शुरू करो अभी कुसी भी राजनीटिक दल को जॉइन कर लो और सबसे तेजी से कोई भी कंट्रोवर्शियल इसमें हाट डाल तो रात तो रात वायरल हो जाओगे रात तो रात वायरल हो जाओगे है अरे शॉट कर नहीं राजीन तो पूरव पूरे दिखो लोगों के धाड़ी पख जाती है चलते जाते बुड़े हो जाते हैं तब सांसत बनते हैं पूरी जिंदगी लगना पड़ते हैं लेकिन उसमें आप घ्राउंड पर जाते हैं आप कर सकतें एंघीओ जोईन कर सकतें ईसी क्यों मुद्दे की बाथ बता ऑज है क्या कि मुद्द सुधता वह है हरे क्या बात कर रहे ओ और यह तो इस दिनिया में the people and by the people ठीक है एक पंचाय वेब सीरीज आई थी तो उसमें एक डीम आती हैं तो एक महिला जो प्रधान पती होता है वो जो महिला होती है नीना गुपता वो पहली बार निकलती है तो उसमें डालॉग ध्यान देना जब जंडा फेराने की बारी आती है अगर देखा होगा तो तो उसमें वो यास में जब वो डाटती है तो वो जब खालती है आप जंड प्रतिनित से ऐसे बात नहीं कर सकते है इसका मतलब डेमोकरासी में जो सबस्षादा पार होती है जंड प्रतिनित के पास होती है इसलिए आप चाहिए कहीं से भी पढ़वर के आई-एस बनके अब चीजे निकल के आ रही हैं सच सच चलो रेपुटेशन हम बात कर लेते हैं और और कोई जो लोग तैयारी कर रहे हैं वो कहां तक पहुचे हैं चोड़ी सी बात करते हैं जो लोग तैयारी कर रहे हैं चलिए आप आप बताएं हाँ हम good तो जोब के साथ प्रपेशन आपके लिए तो प्रोड़क्टिविटी बूस्टर सबसे जरूरी था आपने क्यों ने जोइन किया नहीं यह वो पढ़ाई का था यह था यह था कि जॉब में भी आज मैंने बहुत अच्छा खासा टाइम बताए कि जॉब अगर कर रहे हो तो जॉब में कैसे टाइम बचाना है वो था कि आपको अपने 24 घंटे मैनेज कैसे करने है ठीक है चलो और कोई तैयारी कर रहा है वो दिखो लाइफ ना हम जो चीज चाहते हैं और जो चीज हो रहा है इसके बीच में जो गैप होता है ना इसी को हम लोग टूल्स बोलते हैं किसी भी चीज को होने के लिए किसी प्रॉसेस की ज़रूरत पढ़ती है अगर वो प्रॉसेस नहीं हो सकती हम चाहते है आई-स बनना ठीक है हम चाहते हैं कि हमारी personality बहुत अच्छी grow हो जाए लेकिन वो चाहने को आप कैसे convert करते हैं किसे इस class में आना है और सीडिया में हटा दूँ अब आप चाहते हैं कि मैं जाके class लूँ लेकिन सीडिया नहीं है कितने लोग pipes आएंगे कितने लोग खिड़कियों से बहुत क्या आएंगे बहुत कम होंगे ठीक है तो actually किसी भी काम को करने के लिए मुझे क्या चाहिए होता है एक process की जरूरत होती है process इस बीच में क्या है this is the process आप लोग बस इस पे focus नहीं करते हो आप लोग most of the time दिवार पे बड़ा बड़ा लिखते हो अपने नाम के साथ I.S. I.P.S. साल भी लिख लेते हो सब कुछ करते हो लेकिन आप ये नहीं जानते कि what is the process किसी भी चीज़ का मैं कहा हो आपको politician बनना है आपको NGO join करना है I.S. बनना है IPS करना है एक अच्छा नागरिक बनना है उसका भी process है एक अच्छे नागरिक हो क्या है आप गुटका खा अब वहां पर क्या होता था सारे इसां कोई कठा हो जाते थे तो इसे चाय पीते रहते हैं कितना budget आया सुच्छ भारत अभियान और चाय का कप मेरे ही उसके सामने फेकके चले जाते थे ठीक यह उनकी हालत थी चिप्स खाया समोसा खाया वह पतल होती थी वह सामने फेकके हमारा, so this is the thing process सबसे important fundamental होता है तो आपको क्या करना है, प्रक्रिया पर focus करना है, यानि process पर focus करना है अब इसी के बारे हम बात कर लेंगे, कोई और अपनी बात कहना चाहिए, कोई और जो तैयारी कर रहे हैं, कितने किसे लोग अभी, बहुत लोग इन हाथ उड़ाया था, आपको यह नहीं बोलेगा, हाँ, बताओ, डरने की क्या बात है किस से UPSC से, प्रक्रिया से, चलो, psychologically प्रोजिकली कनेक्ट होना, सोचना, अंदर, इंटरेस्स रखना, देखो कितने पॉइंट से निकल कर आ रहे हैं, लेकिन यह कोई भी चीज प्रोसेस में नहीं है, जब मैं प्रोड़क्टिविटी बूस्टर में ने तुम्हें पहले भी सिखाया था, किसी भी चीज के साथ जब तक action word नहीं जोड़ता है, there is a action, action is all about हर चीज की शुरुवात सोच से होती है, जो इस बच्ची ने लिखा कि मैंने सोचा था, actually 99.99% लोग ऐसे ही शुरुवात करते हैं, मैंने IS के बारे में सोचा और इसकी सोच में भी doubt है, कि अभी चलो पानी देखें कितना गहरा है, डूप तो नहीं जाएंगे, तो अभी ये try कर देखें, और actually सभी लोग यहां बहुत लोग नहीं बोल रहे हैं, लेकिन वो try कर रहे हैं, सोचना, interest होना, power, पैसा, reputation, ये सारी चीज़े हमारे साथ होती है, it's all good, किसी भी चीज़ की शुरुवात सोचने से ही होती है, dream से होत जार है, उपर, नीचे, घूमते हुए जाती है, वो इसलिए पहले बताते हैं, यहां तक आने के लिए बहुत घूम के आना पड़ेगा, ऐसे दिखाते हैं, वो 10 किलो मेटर है, और जब घूमना शुरू करोगे, घूमना शुरू करोगे, तो round and round, round and round घूमाते हुए, वो जीखी पढ़ के चारो चक्कर कटाते हैं, फिर तुम्हें लबासना पहुचाएगी, उसमें भी जाने से पहले लबासना से पहले दो रास्ते कट जाते हैं, एक एक कैंटी फोल चला आता है, उसमे बड़ा-बड़ा बोर्ड लगा है, लबासना का दिखता ही नहीं, लाल ब चाहते हो, तो उसका एक simple सा फंडा है, हम कोई भी dream हम कहें मेरा dream है I.S. बनना, किसी ने कहा मेरा interest है, किसी ने कहा मैंने सोचा है, किसी ने कहा कि job के साथ अपनी economical condition अच्छी करनी, किसी को power चाहिए, दुनिया भर की सारी चीज़ें, ये basically चाहत होती है, but these are non-reality things, या एक ऐसी चीज़े जो इन्होंने कहा psychology में आ गई है, तो ये psychology में तो है, ठीक है, जैसे आप window shopping करने जाते हैं malls में, तो सारे brand के सामने से गुजर जाते हैं, कहते हैं ठीक नहीं है, design, कौन से brand का है, बहुत ठीक नहीं है, हाँ, thoughts सी generate होके रह जाएंगे, अच्छा ही बताओ, mall में कोई बढ़ियां-बढ़ियां कपड़े रखे हो, and you don't have purchasing power parity, वो तुमारा हो जाएगा, तुम मन लगा कि देखो, जाकि उस पुतले को घूरा हो, पंदरह बार, उसके सामने ऐसे, हम तब दब दब करको, हाई बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, ये बाई, ये जो चीज है, ये ड्रेस है, बहुत अच्छी लग रही है, अब क्या वो तुम्हें सट से वापस मिल जाएगी, वो तुमसे एक लाइफ का फंडा बताओ, ड्रीम उरीम इसको मैजर नहीं किया जा सकता, तुम मुझे बताओ, उसको पाने के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, क्या करोगा, शीशा तोड़ोगी, अगर आपकी जेब में पैसा है, तो आप विंडो शॉपिंग नहीं करते हैं, आप जाते हैं तुरंट क्या करते हैं, यूजस्ट डिमांड और मार्केट उसको सप्लाई कर देता है, तो लाइफ भी तो ऐसी है, यू ड्रीम और तुम अकेले नहीं हो, हर साल 13,00,00,00 लोग तो फार्म भरते हैं, फार्म एक्जाम से 3 महिने पहले भर आ जाता है, 3 महिने तक 13,00,00,00 लोग फार्म भर देते हैं UPSC का, उसमें से 6,00,00,00 लोग सेंटर जाते हैं, 50%, 50% तो घर पर ही बाय बाय कर देते हैं UPSC को, तो बेसिकली जब उन्होंने फार्म भरा था, तो क्या उन्होंने किसी ने कट्टा रखा था दिमाग पे, कि नहीं तुम्हें भरना ही पड़ेगा, उन्होंने अपनी मर्जी से भरा था, ठीक है, लेकिन उनको डिमांड सप्लाई के बारे में नहीं पता था, तो जैसे आपने कपड़े खरीदने के लिए आपके पास क्या चीज चाहिए थी, परचेजिंग पावर, पैरिटी, अब देखो जैसे एक्जामपल लेता हूँ, इस क्लास में इसे एक बच्ची को छोड़के, क्योंकि यह उजांकियन है, कोई लिख नहीं रहा है, ठीक है, यानि Neuro Linguistic Programming, अगर आप किसी भी चीज को बहुत ध्यान से सुनते हो, तो आप किसी भी चीज का केवल मैक्सिमम, अगर आप बहुत अच्छी मेमोरी के हो, 11 परसेंट याद रख पाते हो, सो बाते कहूंगा, 11 याद रहेंगी, बाकि सारी कि सारी तुम्हारे दिमाग से, 89 परसेंट, वाश आउट हो जाएगी, इस कमरे से बाहर निकलते निकलते, और अभी मज़ेदार, अगले 24 घंटे के अंदर, किसी भी पढ़ी गई चीज का, 80 परसेंट अब भूल जाते हैं, अब 11-80 परसेंट निकाल दो, तुम इस क्लास से क्या लेकर जाओगे, तुम अंदाजा देखो, because everybody, you want to listen, how to crack UPSC in a first attempt, but nobody is taking the action-oriented things, कोई भी अपने आपको समझ के action नहीं ले रहा है, नहीं, यही तो मज़ेदार चीज है, कल मैं तुम से यही चीज पूछ लूँगा, क्योंकि मैंने उसको last cut किया नहीं, मैंने तो start किया, और तुमने judge कर लिया, तुमने judge कर लिया, कि इस कहानी से मेरे काम का कुछ नहीं है, बतातो रहा हूं, if you started something, जैसे एक होता है, मेरी class में एक नियम होता है, कि मेरी class के discussion, first से last तक मुझे चाहिए होते हैं, उसको हम लोग vomiting tendency कहते हैं, मेरे student को पता है यह, vomiting tendency का मतलब होता है, आज success का पहला और सबसे महत्रपूर नियम है, जैसा है मुझे वापस कर दो, अगर तुम success पानी UPSC में, तो जैसा है मुझे वापस कर दो, यानि teacher ने जो पढ़ाया, तुम्हारे अंदर वो capability होनी चाहिए, कि उसको as it is वापस कर दो, अभी तक मुझे कोई ऐसा student नहीं मिला, कि मैं लगातार बोलता रहता हूँ, ठीक है, एक घंटे, देड़ घंटे बूलता रहूँगा, और वो मुझे मेरी सारी की सारी चीज़े वापस कर दे, actually होता क्या है, कि हम हर चीज के footprint रखते हैं अपने साथ, success की भी footprint होती है, success कोई चीज नहीं है, success daily actions का एक accumulation है, जो आप हर दिन कर रहे होते हो, उसका accumulation होता है, जो उसे तुमने कहा, इसमें हम क्या बात लिखें, Thomas Elvay edition के बारे में तो सुना होगा, एक कहानी और सुन लो, तो तुम्हें पता होगा, दुनिया के सबसे महान वैग्यानिक, और महान वैग्यानिक होने के साथ साथ महान बिजनेस मैन भी थे, ठीक है, जीए, electrical के संस्थापक थे, और ऐसा वैक्ति जिसकी सारी factory जल गई, वो कर दा, अच्छी बात है, दुबारा हम establish कर लेंगा, और कर लिया, तो मैं Edison के बारे में ये तो पताओगा, बल्ब उनने अविश्कर किया, ये नहीं पताओगा, उस वैक्ति ने जीवन में पाँच लाख से ज़्यादा pages लिखे हैं, वो वैक्ति हर चीज लिखता था, और शाम को सोने से पहले, आज किस से मिला, क्या बात हुई, उसकी आदत थी, और ये common है, कि जादा से जादा, रिचर्ड ब्रैंसन, आज वर्टमान में, वर्जिन अट्लांटिक के मालिक, और रिचर्ड ब्रैंसन के बारे में, एक बुक है, पढ़ना, वो कहते हैं, मैं हर चीज लिखता हूँ, मेरे हाथ आज भी, मलब बिलनायर है वो, ठीक है, बिलनायर है वो, ब्रिटेंग का सबसे हमीर आदमी है वो, और वो हर चीज लिखता है, क्यों? क्योंकि मैं तुम्हारे सामने टीचर नहीं हूँ, अनलपी हूँ, और अनलपी टेंटर होने के नाते मैं जानता हूँ, कि अगले 20 मिनिट के अंदर, मेरी पहली बात तुम्हारे दिमाग में नहीं रहेगी, क्योंकि हम प्लस माइनस, 2 के साथ हम काम करते हैं, जैसे 5 भी लाइन आएगी, पहली लाइन तुम्हारे दिमाग से रेज होनी शुरू हो जाएगी, ये प्रोसेस होता हमारे दिमाग का, यहाँ पर चीजे जब आप करते हों, किसी भी क्लास में, आप यहाँ से जाना, मैं आपको बताओंगा हमेशा पैन और पेपर के साथ बैठना, दूसरा रीजन बताता हूँ, जो तुम इसमें कुछ भी मत लिखो, लेकिन इसका क्या होता है, दो स्टेडी होती है, एक एक अक्टिव स्टेडी और पैसिव स्टेडी, तुम आईस बनना चाहते हो न, तो तुम्हें लगता है कि आईस के लिए किसी दिन कोई तुम्हें थाली में सजा के आईस करेगा, करन जोहर की पिच्चर नहीं चल रही है, तुम आओगे दोड़ते हुए और अचानक से कुछ तुम्हारी लाइफ में बड़ बड़ा चेंज हो जाएगा, कुछ आदते होती हैं, हमारी हैबिट्स हमें आईस बनाती है, हमारी हैबिट्स हमें आईस बनाती है, तुम यहाँ एक घंटे बैट होगे, एक घंटे में साथ मिनट होते हैं, ठीक है, नियूरलॉजिकल ही यह बिल्कुल फैक्ट है, यह मैडम साइकॉलजी इस इन से पूछना, अगर हम आईडल, अलब ऐसे आप कुरसी पे बैट जा, और अगर अगर 15 मिनट आप बैटते हो, तो आपकी बॉड़ी, जैसे आपकी यह मोबाइल में एक फंक्शन होता है, यागर इस स्क्रीन नहीं टेच किया जा, तो अपने आप क्या कर देता है वो, यह इनसान से लिया गया है, उसको स्लीप मोड में डाल देता है, क्यों डाल देता है, तो सेव पावर, हमारी बॉड़ी में भी पैरा सिंपथैटिक और सिंपथैटिक दो नर्वस होती है, जैसे ही आप इस कुरसी पर आइडल बैठ वोगो, और कितनी क्लासे में तुम बैठोगे और तुमें कोई इसके बारें बात नहीं करेगा, यार 770-800 की क्लास होती है, शकल ना बच्चे को इस्टुडेंट की दिखनी, टीचर की दिखनी है ना टीचर को इस्टुडेंट दिखना है, वहाँ बीच में प्रोजेक्टर लगा होता, इसी तरह class चल दी, चारो तरह नोटंगी चल दी, जैसे ही आप 12 मिनेट क्रॉस करते हो, वैसे ही आपकी body को चला जाता है, कि अब यह inactive mode में है, और inactive mode में क्या करेगा, वो कहेगा इसको sleep mode में डाल दो, यानि दिमा को क्या करना ह पावर सेविंग करनी है, यह automatic system है, वो तुमसे पूछेगा नहीं, हमारी body के बहुत से ऐसे function होते हैं, वो हमसे पूछे, नहीं जाते हैं, हमारा digestive system, हमारे कोई reaction अभी अचानिक से कोई, आप अपने आप movement करोगे, आपका सांस लेना, दिल का धळकना, यह automatic movement होते हैं, और त तुरंट क्या करेगा, आपको slow down कर देगा, अब 15 मिर्ट में आपने देखा हो, आपको उबासी आने लगती है, कभी notice किया है, खाली बैठे से, कभी क्लिसी क्लास में, सबसे पहले, थाईज में हलका सा तुम्हें भारीपन लगता होगा, सिम्टम बता रो, अगर हो रहा हो ऐसे होते हो, बताना, धीर है धीर, अभी मैं फोटो कर तो इस क्लास की भिजवा दूँगा, फिर थोड़ी दिर बाद, जैसे ही तुम्हारा ये, ये जो हमारा, रीड की हड़ी होती है, ये हमारे दिमाग के नीचे, ये हमारा neuron connective center होता है, आपने देखा होगा, जब भी हम पदमासन करते हैं, जब भी हम ध्यान लगाते हैं, हमारी烏ड की हड़ी सीधी रखनी चाहिए, हाँ या ना, सुना है, किसी भी योगाचारे से मिले होगो, चाया तुम किसी भी धर्म को मानने वाले हो, हमेशा ध्यान लगाने की प्रक्रिया में, हमें कहा जाता है, एक करती हैं, हमें बहुत highly active रखती हैं, हम बहुत देर तक काम कर सकते हैं, सीधे हो रहे हो, हाँ, फिर जैसे हम टेड़े होने शुरू हो जाते हैं, ये connectivity sluggish होने लगती है, और जैसे-जैसे sluggish होती चली जाती है, तुम्हें पता ही नहीं चलेगा, automatically brain को समझ में आ जाएगा, कि body inactive है, अब क्या करना पड़ेगा, कोई motor activity मतलब, दिमाग और muscles को connect करने वाली कोई activity नहीं हो रही है, इसको सुला दो, या इसके memory brain function को slow कर दो, 70% तक आपकी efficiency अगले 15 मिन बाद गिर जाएगी, एक घंटे की class की बात कर रहा हूँ, और हर दिन तुम तीन घंटे की class किसी भी coaching में लेते हो, for three hours, 365 दिन तुमने पढ़ाई की, three, multiply कर लो तुम्हारे जिंदगी से कितना point निकल गया, multiply कर लो यहीं पे बैठे बैठे, मैं average 900 घंटे भी माल लूँ, या 1000 घंटे भी माल लूँ, 1000 घंटे तुम सोती हुई अवस्था में थे, और फिर तुम कहते हो, कि मैं first item में IIS बनना चाहता हूँ, और तुम ये खोज रहे हो कि कोई coaching ऐसी होगी, वो फलनवा की photo लगी है, धेकनवा की लगी है, वहाँ बढ़के बढ़के master साब करें, master साब को exam नहीं देना है, सबसे बढ़ी बलत तो तुम्हाई tendency आई है, it's only you who will face the fear, ये तुम हो जो जाके center पे जाके pressure को feel करेगा, ये व पेली देखते हो कि तुम्हें नीद आती है, ठकान होने लगती है, बोर्ड में तुमने notice किया था जब कोई board का exam या semester का exam, अचानक से नीद भी सब गायब हो जाती थी, तुमने एक चीड़ नोटिस की, कभी तुमने ध्यान दिया अपने दोस्कों पढ़ते हैं, कि हम आगे जुक कर पढ़ते थे, जैसे अभी आजकल क्या होता है, जब रिलाक्स होके गाना वाना भी चला लिया, माहौल पूरा बनाते हैं, लाइट वाइट डिमम करके, इसम पुरा खिड़की बढ़की बंद करके, पुरा माहौल बनता है, और माहौल बना के हम पढ़ाई शुरू लेकिन तुमने उस समय महसूस किया था, जैसे सुबह पेपर है, और रात तक तुम्हारा कोर्स खतब नहीं हुआ, तुम्हें बस क्यों आभी पासिंग के लफड़े चल रहे हैं, तुमने नोटिस किया तुम्हारी बॉड़ी लेंगवज कैसे, किसी वो याद है, ऐसे अज लग रहे हैं, अभी जाके तलवार निकालेंगे, और लड़ना शुरू कर देंगे, नोटिस किया किसी ने अपनी, मैं सही बोल रहा हूँ, तो ये दोनों में फरक कैसे हुआ, तुम्हारी बॉड़ी कोई बात पता है, क्योंकि उसने तुमने उसको सिम्टम लिया, कि अगर कल सुबा तक मेरा ये चैप्टर खतम नहीं हुआ, तो मैं कल सुबा निपड जाओंगो, फिर तुम्हारी दिमांगों बहुत कुछ ख्याल आता है, पापा का जूता कैसा होगा, मम्मी के ताने कैसे होंगे, वो फूफा क्या बोलेंगे, उनकी बहुत भयानक से सब ले बू जादा नहीं, एक हजार घंटे की कीमत समझते हो तुम, एक हजार घंटे, मलब एक बहुत बड़े साइंटिस ने, नियूरल साइंटिस ने बात कहीती, कि अगर कोई इनसान किसी काम में दस हजार घंटे दे देता है, तो वो उसका एक्सपर्ट हो जाता है, जैसे वो महान खिलाडी बन जाता है, महान साइंटिस बन जाता है, मलब हाइस पर, तुम उसका वन टेंट, अपने करियर से, ये नहीं कि तुम्हें महान खिलाडी बनना है, तुम अपनी जिदगी से कितना निकालो, तुम्हें ये बात पता ही नहीं है, इसलिए मैंने कहा कि जब आइस ट आप करने की बात करते हो, तो तुम्हें किसी टास्क को डिसाइड करने की बजाए, अपनी हैबिट्स डिसाइड करने पड़ेगे, यह तुम्हारी हैबिट्स होंगी जो तुम्हें आईस बनाएंगी, यह कोई टीचर नहीं, कोई कोचिंग नहीं, कोई किताब नहीं बनाएग और उसके वाली में extra होता है, लिखा होता है, ऐसे चमकना सुरू होता है, यही question आएगा, यही question आएगा, ऐसा कुछ है कोई किताब, विपिन चंतरा ने कोई अलग से तुभार है, उससे मूह निकल के आता हो, जैसे Harry Potter किताब हम निकल के आता हो, हर्माइनी ग्रेंजर की तरह तुम भी खोलो, और उसमें से आवाजें आ रहीं, यही वाला question आएगा, ऐसा कोई किताब है, मुझे तो नहीं मिली, मिली तो मुझे जुरू बताना, ठीक है, मुझे नहीं मिली, time same है, book same है, resource same है, गलत क्या है, habits, success एक habit होती है, और habit रोज फॉर्म की जाती है, habit हर पल पानी पीने से क्या मतलब है, जब 4-6 महिने बाद uric acid तुम्हारी body में बढ़ जाएगा, और जब तुम कुर्सी पे बैठोगे, और तुम्हें वो दर्द होगी, जरा सी पुर्वाई बह जाएगी न, तो तुम्हें बिस्तर ऐसा बुलाएगा, जिसे सालों की बिच्ड़ी कोई प्रेमिका बुलाती न, उस तरह आ जाईए, आ जाईए, बहुत दिन हो गया, नहीं मिले आप से, उस तरह से तुम परिशान रहोगे, तब कहोगे, सर, नीद बहुत आती, मेरे पाँ मेसेज आती है, सर, नीद बहुत आती है, तो रात में क्या करते हैं, पहले ये बता हैं, ढूडते हैं, और घर में छूड़के, ये कही माबाब कहीं कलती से देख लिए, उनको कोड पता है, तब तो किड़नी, हार्ट, लीवर, लंग्स, पता हैं, क्या क्या इधर उधर हो जाता है, सिंपल सा फंटा जो तुम्हें बता रहा हूँ, वो ये है, कि आप किस तर यहां जो काम करती है, habits basically, your desires, your dreams, comes into the action, बस यही काम करती है, यह जो तुम्हारी habits है, वो तुम्हारी purchasing power parity बढ़ा देती है, अब मुद्दे पे आजाओ, साब आपके पास 1000 रुपए है, साब आपके पास 5000 रुपए है, इन दोनों में purchasing power parity किसकी जादा है, 5000 वाले की, जीन्स खरीदने का है, यह हो सकता है, local brand खरीदें, यह साब क्या करेंगे, branded कपड़े खरीदेंगे, right or wrong, क्यों खरीदेंगे, purchasing power parity जादा है, सो अगर जिन्दीगी का यह सिध्धान तो तुम मुझसे अच्छा जानते हो, या mobile खरीदने की बात आगई, इन साब के पास 10 रुपए ह हैं, और इन साब के पास 1 रुपए हैं, तो यह Nokia का जो kidney phone आता है, 14, 15, 16, 18, जो भी आ गया, तो वो क्या करेंगे, खरीद लेंगे, इनको क्या करना पड़ेगा, इनको MI का कोई phone ढूड़ना पड़ेगा, लावा जावा जो भी मिल जाए इनको, so because of, purchase for parity, so we all are humans, we all have dreams, जो आ बात करके देखना, मुखर जी ने गर में जाना, चाय वाले से बात करके देखना, भईया हम आये थे, इस समय तैयारी करने, उसने साल दो साल एटेम दिये थे, बात करके देखना, किताब की दुकान वाले से पूछना, वो तुम्हें बताएगा, कि हाँ भईया, तीन साल त to convert their dream into action. One who knows this particular secret, how to convert your dreams into action, with the help of habits, success उसकी है. इस दुनिया में, इस क्लास में बटा हुआ हुआ हर वेक्ती, एक ही सपना देख रहा है. अगर brain mapping करा लूँ, सबको IS बनना है. बट वो IS बनने के लिए, आपको पूरी न्रस्ती यही सिखाती है. अरे, admission ले लो, IS बन जाओ गयार, खतम हो गई बात. सरकारी, नौकरी, एक साल में प्राप्त करें, बात जाके देखो पोर्ट लगा हुआ है. सुनिश्चित सफलता, ये भी तक भी लिखा हुआ है. प्री की guarantee, कि अगर आप यहां से कोई चीज़ सीख के जाना चाहते हो, तो मैं दो-तीन चीज़ां सिखाता हूँ, वो सीख लो, कि मुझे अपनी purchasing power parity बढ़ानी है. सपने खरीदे जाते हैं. आपने सुनोगा सपने देखे जाते हैं, सपने खरीदे जाते हैं. दोस्त, क्योंकि सपनों को खरीदने के लिए समय खरीदना पड़ता है. 24 घंटे में कौन जादा समय खरीदी जाती है, तो उसकी क्या होती है? कीमत होती है. आप चले जओ, आईफोन की दुकान के सामने लोट जओ, बोले मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, टिम कुक का, नागिन डांस कर लो, नहीं देंगे तुम्हें फोन. नागिन डांस करके दिखादो, जो करना वो करके दिखादो, तुम्हें फोन नी देंगे? तुम्हें क्या लगता है? तुम्हें अकेले दुनिया में आई, इसका सपना देख रहे हो? तो अगर सब लोग सपने देख रहे हैं, तो जो सपनों की कीमत ज़्यादा दे पाएगा, सपने उसके होंगे. रियलिटी उसकी होगी है. और उसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा? हैबिट्स. छोटी सी बात बताई. आज के बाद किसी भी क्लास में बैठना, बिना पेन और पेपर के मत बैठना. मत बैठना. हाथ को तुमने ऐसे फोल्ड किया, और थोड़े दिर बाद तुम टेड़े हुए, तुम टेड़े नहीं, मेड़े भी हो जाओगे. UPSC तुम्हें तोड़ बरोल के खतम कर देगा, यह बात ध्यान रखना, यह बहुत ही जटल सत्य है. तो अगर कही 15 मिनेट के लिए जा रहे हो, यूटूब पे बहुत बकैती होती है, बहुत बकैती होती है. जैसे सेमिनार शुरू कर रहे हैं, बहुत गंभीर बात कर रहे हैं, कैसी हो, यह मैसेज आते हैं, उसको मतलब नहीं, जैसे कोई लेना देना नहीं है, और क्या कर रही हो, हम बता रहे हैं, तुम्हें नहीं समझ में आ रहा है, उधर तुम पूछने में ज़्यादा इंटरेस्टेट हो, तो क्या होता, जुन्होंने फार्म तो भरा था, लेकिन वो सेंटर नहीं गए, इस बार का आंकड़ा उठा के देख लो, लेकिन वो सेंटर नहीं गए, कौन थे वो, यही थे, जो जब सपने की कीमत चुकाने की बारी आई, तो कभी अपने असाथ के दोस्तों को देखना, कौन से शुरू करोगे, आईये इस के लिए, कभी भी सोचा नहीं जाता, सोच को एक्षिन में, इस और वोन वन लाइफ, और जगर सोच लिया, तो उसको एक्षिन में कनवर्ट करना शुरू करो, कोई भी चीज, यह कोई जबर दस्ती नहीं, इस दुनिया में सभी चीज़ों के लिए परियाप्त जगह है, बशर्ते तुम्हारे अंदर इतना बूता होना चाहिए, कि तुम उसको वहाँ पे लेख रहा, कुछ भी चीज थाली में परोसके नहीं दी जाएगी, एक दिन मैंने पढ़ा था, बिहार में चपरासी का फॉर्म निकला हुआ है, और उसमें लाखों की संक्या में लोगों ने किया, और उसमें पांच PSD स्कॉलर ने उसके लिए भरा, और जानते उसकी नियूंतम हर्ता क्या थी, एलिजबिल्टी, पांच भी क्लास पढ़े होने चाहिए, और साइकिल चलाना आना चाहिए, यह मजाक की बात नहीं करें, नियूस्पेपर में निकला हुआ है, और उसके लिए पांच PSD स्कॉलर्स ने, अपना निवेदन किया, MBA ने किया, कि हमें चपरासी की नोकरी चाहिए, यह स्थिति है, इसका मतलब आप में अंदाजा लगा लो, कि एक-एक सीट के लिए कितनी फाइट है, तो दुनिया में, जब कोई तुमने किसी मॉल में देखा होगा, कोई बहुत दौलत बंद आदमी आता है, तो क्रेट कार्ड वाला है, गम बढ़ियां से पैस है, तो क्या वो किसी चीज का टैग पूस्ता है, पूस्ता है, कोई चीज पूस्ता है, भाईया, 20% discount होगे गया, 40%, कभी ये पूस्ता है, ये, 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 पैक कर दो, ऐसी करता है, देखा होगा तुमने, बहुत से शॉप करने की लोग यातने, हाँ, ये कितने का, अच्छा है, ठीक है, ये, ठीक नहीं है, और महेंगा लगा दिखाओ, विकॉस क्यों, उसकी परचेजिंग पाउर पैरिडी, ज्यादा है, तो लाइफ का ये सबसे बिटर टूथ, लेकिन सबसे एक्च्छल टूथ ही है, इफ़ी वान टू सर्वाइव इन जंगल, यी जंगल है यार, है कॉम्टीशन है, एक सीट के लिए तेरह सो लोग बैठे हुए, बारा सो निनन्याबे को तुमें पीछे करना अपनी एक सीट के लिए, बारा सो निनन्याबे को, तो ये जंगल का नोग यारी, So, in that case, you have to increase your purchasing power parity. And how will you increase that? चलो, बात कर लेते हैं. So, मैंने बात की, success habits को लेकर. Right? ये success habits जो होती हैं, ये basically छोटी-छोटे हिस्सों में, कोई बर्च जादू ही habit नहीं है. जैसे आप लोग आए, कितने लोग बिना paper और pen case class में हैं? इमांदारी से बताना. कितने लोग? क्यों? मैं question जानना चाहता हूँ. क्यों? वाइ? नहीं, सरम वाली बात नहीं है. हर चीज, जिन्दगी में कोई ना कोई एक दिन चीजन सीखता है और आगे बढ़ता है. क्यों? और बहुत से लोग नहीं आएं, actually मैं. बहुत से लोग बिना पैन और पेपर के आएं हैं. क्यों? जानना चाहा रहा हूँ. reason क्या था? कुछती यह देखने हैं, उजांक सरवास्तों में जिन्दा हैं या अभासी हैं. हाँ, चलो और. next. यह ऐसी दिखते हैं, जैसे वहाँ दिखते हैं. और, और बताओ. तुम्हारा एक घंटा, देड़ घंटा जाएगा ना? तो कहीं भी तुम जा रहे हो. कहीं भी जा रहे हो. नियम, अगर जब तक तुम student और आगे भी, एक diary और pen, मैं कई बार अपनी वीडियो में बता चुका हूँ. ज़रूर अपने साथ रखा करो. ज़रूर रखा करो. कोई option नहीं है. और ये मेरा व्यक्तिकत अन्भाद, तेरा 14 सालों से लिख रहा हूँ. मेरा व्यक्तिकत अन्भाद, जिस चीज़ को मैंने, मलब कई बार मैंने student life में कुछ चीज़ ने लिखी थी, तो वो मेरे पास आज भी है, क्योंकि वो documented है. Knowledge आज भी, हम लोग कहते हैं ना कि हमारे यहां रिगवेद है, हमारी फलान या हमारी भगवत गीता हम पढ़ते हैं, या कोई कुरान शरीव की बात कर रहे हैं, तो वो हमारे पास written है ना, तभी तो एक PD से दूसरी PD knowledge जा रही है, तो पहली चीज़ आप लिखने की आदट डालो, पहली आदट लिख लो, Success Habit, कोई भी अगर जरूरी बात होगी तो मैं लिखूँगा, सर्माने वाली बात नहीं है, आप overconfident हैं सर, आप overconfident हैं, आप 80% के अंदर, मैं अभी आप से पूछ लूँ, कि पिछले हफ्टे तुमने क्या खाया था, तो मैं याद भी नहीं होगा, कि तुमने डिनर में क्या किया था, नहीं याद होगा, ठीक है, पिछले हफ्टे तुम्हारा दिन कैसा था, तुमने एक दिन में क्या-क्या activity की थी, तुम्हें कताई याद नहीं होगा, लेकिन अभी productivity booster की पहली class में मैंने कुछ चीजन सिखाई थी, और इन्होंने document कर लिया, जैसे मैं ही अगर उसको tool को use कर रहा हूँ, आप मुझसे पूछिए, मैं आपको बता दूँगा कि मैंने मे बिनार में जाना, थोड़ी देर के लिए, अपने मन की चंचलता को रोकना, और कुछ भी बात हो रही है, उसको लिखना, और एक साल तक करके देखो, अगर गलत हो, तो मेरे नाम पे, जो भी आप करना चाहों, कर लो, मैं तो मैं फूरी कर रहा हूँ, जो चीज आपने बात है वो, नहीं आता है, तो पहली चीज रैटिंग करना, सक्सेस हैबिट में मैंने जो तुम्हें पहला सिखाया कि आज से कहीं भी किसी भी क्लास में हो, किसी भी सेमिनार में हो, रैटिंग बिकॉज ओफ एक्टिव स्टडी करनी है, बॉड़ी कहती है, मोटर अक्टिव मुसल इंवाल वो, ब्रेन इंवाल हो, बॉड़ी तुम्हें सोने नहीं देगी, अगर तुम अपना फोन लगाता, टच करते रहते हो, तो क्या स्लीप मोड में जाता है, तुम्हें साथ भी यही है, तो आप्ने एक साल की तैयारी में एक हजार घंटे तुम्हें बरबाद क करने हैं यह first choice है और फिर last में आप कहते हो कि साब मेरा success नहीं हुआ देखो इनको नीद आ रही है इन्होंने अभी जमाई ली सामगर और मैं इनकी जगह हूं तो मुझे भी जमाई आ जाएगी यह बहुत natural है सुन रहे हैं यह देखो इन्होंने भी ऐसे हाथ रखा है लिखनी सामने करके दिखा रहा आया अभी आवाज सुनी ना इनकी आपने बड़ियां इन्होंने जबरदस जमाई ली है अगर सोचो यह स्टुएंट होते तो इनकी क्या हालत करता मैं तो यह प्रैक्टिकल एप्रोच है ठीक है दूसरा एक आगरता का नाम सुना है सक्सेस के लिए किसी बुक से ज़्यादा जरूरत इसकी है एक आगरता जो नहीं है एक आगरता का मतलब होता है ब्रूस ली का बड़ा प्यारा स्टेटमेंट है कि एक योध्धा वो होता है जिसकी एक आगरता लेजर की तरह होती है एक आगरता मतलब इसमें होता है एक अगरता, अगर का मतलब आगे, आगे, एक मतलब single, when you have only one target in front of you, when you have only one target in front of you, that is known as एक अगरता, मैं इसकी इंगलिश पे नहीं जाऊंगा, it is not about concentration, मैं भारती संस्क्रत की बारें बात करूँगा, एक अगरता, यानि when you have only one goal in your life, in front of you, यानि तुम जिन रास्तों पे जा रहे हो, तुम जब सीणिया चड़ रहे हो, तुम जब किताब के सामने हो, तुम जब मेंस में हो, तुम्हारे सामने सिर्फ एक चीज है, और वो तुम्हारा लक्षे है, उसको हम लोग एक अगरता कहते हैं, तुम क्या सोचते हो, कि जब मैं अपनी पढ़ने की टेबल पर बैठूँगा तो मैं जॉगर भी पूरे मन लगा कर पढ़ूँगा, that is no agratah, यही बात कर रहा है और नहीं, अगर मैं तुम्हारी आँक के सामने इस चश्मे को, अगर मैं कुछ इस पर लिख दूँ, और तुम्हारी आँक के सामने ये डाल इसको, और एक अगरता, यानि मेरे आगे, हर समय, what is, हर समय, सिर्फ एक लक्ष है, how many of, मुझे इमानदारी से बता दो, किसके जीवन में ऐसा चल रहा है, किसके जीवन में ऐसा चल रहा है, dead sure है उसका selection, मतलब उसको कुछ और नहीं समझ में आता है, यार, दोस्त, शादी, ब्या, function, मित्र, कुछ और नहीं, खाना भी खा रहा है, उसको पता, या automatic process है, तो उसको ये समझ में आ रहा है, कि थोटे दर पहले मैंने क्या पढ़ा, अच्छा, मैंने भारती इतिहास में क्या चीज़ पढ़ी, जड़ा जाओ, mind में कर लें, आज की date में क्या हो रहा, लो होता है, कितने लोग, हाँ, तो subconscious mind वो settled होता है, गलत नहीं है, नहीं, कोई पागल वागल नहीं होता है, कहीं सुना तुमने, और अगर हो जाओ तो और अच्छी बात है, मैंने last time क्या बाता है, जिन्दगी का मज़़ा दो ही लोग उठाते है, एक बच्चे और एक पागल, जो है, उसके लिए बच्चों की तरह खुश हो जाओ, ठीक है, उसके लिए बच्चों की तरह खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, बच्चे खुश हो जाओ, और जो पाना चाहते हैं उसके लिए पागल हो जाओ, बिना पागल पन के, तेरा सो लोगों से एक सीट छीन के है ना हेंडी फोर्ड बहुत बड़े इंडस्ट्रिस रहें बहुत अमीर आदमी रहें फोड के मालिक रहें हैं उन्होंने कहा वो दुनिया में वह बिजनस्मेन ही संभव नहीं है जो सोते जागते हर समय के और अपने टार्गेट के बारे में नहीं सोचता वह ही नहीं है यह क तरीके जानता ही नहीं एडिटेशन मेडिटेशन तो मैं चलते चलते कले तो मेडिटेशन क्या होता है जितनी दिर करोगे उतनी दिर तुम्हारा तो पूरे दिन भर जबते रहो ऐसा नहीं होता है इसके लिए एक ही तरीका है क्या वैराग्य फोकस कहां से मिलेगा चार ची हमारी प्रॉब्लम क्या है ये फोन तो नहीं कहता ना आ मुझे चू और मेरे मैसेज का रिप्लाई कर कोई कहता है और देखो रहात इंदोरी साब ने भी कितनी बच्छी बात कही है बुलाती है मगर जहने का नहीं बता कर गया है कि वैरागे क्या है वैरागे का मतलब होता है इसका कई लोग यह समझते हैं कि वो भगवा को पहिन के हिमाला निकल जाओ घर परिवार चोड़कर इसका इसा मतलब नहीं है विवेका नंद अपनी किताब में लिखते है जब वो इस्टुएंट्स को मैसेज देते हैं वो कहते है वैरागे का मतलब होता है जो तुम्हारा अटैच्मेंट है उसको छोड़कर हर चीज के लिए डिटैच्मेंट हो जाना वैरागे है मतलब अगर तुमने कहा सोचा कि मुझे क्या बनना है आईयस सब के कारण सही है पावर प्रेस्टिज पैसा ठीक है समाज को बदलना यह सारे कारण वैलिड है लेकिन अगर तुम आ आई ने तो आट घंटे पढ़ लिया था साथ घंटे का टार्गेट है एक घंटे एक्स्टा पढ़ लिया तो वेब सरीज भी कमबक्त बनाते हैं एक के बाद आटमेंटिकली चलती रहती है अगले दिन वेब सरीज देख ली अच्छा हमें लगता है कि हम काउंट ऐसे करते हैं अब दो घंटे की वेब सरीज है यार लेकिन अच्छली तुम्हें नहीं पता कि जो वेब सरीज बनाई जाती वो पिक्चोरियल फॉर्म में बनाई जाती है तुम्हें उसके साइड इफेक्स ही नहीं पता है तुम उसको कैसे करते हो दो घंटे की वेब सरीज है आज ख हम उसके effect में रहते हैं कभी किसी दिन कोई अवसाद वाली music the conjuring देख लेना या कोई भी देख लेना तुम अचानक से उठो कि ना तुम्हारा दिमाग ऐसा है साधनेस के साथ रहेगा अभी मैंने quote किया पंचायत web series का क्यूं मैंने book तो नहीं आती लेकिन वो web series याद थी कि नहीं आती इसका मतलब है कि तुमने इसके अंदर garbage डाल लिया तो एक कमरा है और कमरे में तुमने पता ही नहीं किया तुमने तो यह सोचा कि सिर्फ दो घंटे की web series है क्या tension जा रही है लेकिन तुमने अपने अंदर इतनी धेर सारी pictures और इतनी धेर सारी music औ और emotions डाल लिये कि अब तुम्हारा यह जो कमरा है उसके कोने में तुमने जो है कूडे का ढहर लगा दिया ऐसी दूबारा लगा दिया और तुम सोचरों कि दो ही घंटे की तो movie थी भाई कल एक्स्टा पढ़ लेका लेकिन बात movie की नहीं है बात तुम्हारे दिमाग की space की ह space की है कई लोग तो motivation के लिए वह ली picture देखते हैं मेरा इंतकाम देखेगी कि दिल कई लोग तो मैंने कल meme देखा कहीं पर कि सर दिल तूटने का wait कर रहे है आईस बन जाए यह तो इस्थिति हमारी चल रही है तो आप बाहर से motivation ढूण रहे है तो वैरागय का मतलब होता है अ किसी की बात ने कल किसी बच्चन मुझसे पूचा कि सर ना कैसे कहा जाए किसी को अगर कोई कहता कि यह काम करो यह काम करो यह काम करो नहीं करना है तो जब तुम्हारे पास किसी और से attachment नहीं है आप किसी से मिलने क्यों जाते है फोन आ गया बाबू मिलने आना है सोना अब यह बात हुई हसने की बात नहीं है क्यों मिलने जाते हो because of खतम कर चुके है, हडपा निपट चुकी है, वैदिक कल्चर में आ गया है, बता रहे भारतिय संस्क्रित कैसी है, तुम्हें कुछ ना दिखाई पड़ा, तुम्हारा हडपा कहीं और चल रहा है, किताब ऐसे खुली हुई है, फिर उसके बाद क्या कहते हो, साब वो UPSC बहु है, यह ओपन स्कूलिंग से आया हुआ है, इसने अच्छी पढ़ाई नहीं की, वो I.S है या राच, जिनके 48%, 50%, 52% वाले लोग है, वो I.S है प्रॉपरली, तो यह से एक्जाम में जो तुम सोच रहे वो नहीं है, इस एक्जाम में वो dedication मांगता है, dedication मांगता है, तो वो कहत करते हैं, बहुत मानते हैं, एक एक्जामपल लेता हूँ, जो तुम्हारी youth के साथ जुड़ी वी चीज है, तो जब तुम उसके साथ बहुत जादा involved होते हो जिन्दगी, तो तुम्हारा वेक्टित, जैसे मैडम ने कहा कि वेक्टित को change कर देना, जैसे आप शादी शुद हो सकता है, आपके ससुर का नेचर अलग हो, बड़ा परिवार हो सकता है, कि आप अपने घर में अकेली हो, यहाँ बहुत बड़ा परिवार हो, कुछ भी change हो सकता है, तो लड़की क्या करती है, लड़की क्या करती है, अपने घर में 9 बज़ उठ रही है, उठके मम्मी, बै अलार बजस के साथ मर्ज होना था अपनी किया अपनी municipality के साथ चेंज किया लभासना के साथ इसा अगर तुम स्वारी मुखबत के वल एग है तो क्या तुम अपने आपको उसके लिए चेंज नहीं कर सकते, तो 8 बजे सोकर उठना तुम्हें अच्छा लगता, तुम्हें अच्छा लगता, लवासना कहता है कि मुझे 5 बजे चाहिए, मुझे 3 घंटे इसकी dedicated पढ़ाई चाहिए, 8 बजे तक तो इसका काम खतम हो जाना चाहिए, वो optional खतम हो जाना चाहिए, answer writing खतम हो ज जल्दी कहीं जाना होता है, school time में बहुत हुआ है सब लोगा, तो पता लोगा तुम्हारा ट्यूशन नहीं है फिर भी छोड़ने जाते थे तुम, होता था कि नहीं होता था, अभी जह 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 स्माइल कर रहे है सब पता है, क्यों जाते थे, why? because of your attachment, right? so मुझे एक सवाल है कि ये तुम्हारा attachment लबासना से क्यों नहीं हो सकता, attachment में बहुत power होती है, ये सब कुछ करा सकता है, so अगर कोई चीज तुम सीखना चाहते हो, try to make a small habits, छोटी-छोटी habits, पहली habit क्या बताई, लिखो, अगले दो साल के लिए तुम गूंगे हो, ये भी लिख लो, गूंगे service officer से हमने बात की, और सबने एक ही बात कही है, बुला अपने student से जाके कह देना, कि लिखने की आदर डालने है, ये सबने कहा, एक habit सबने कही, कोई NCIT पुरानी पढ़ कर आया, कोई नई पढ़ कर आया, किसी ने वेपिन चंदरा पढ़ी, किसी ने, सब की किताबे अलग-अ लग थी, लेकिन सब में एक habit common थी, क्या? तो आज से हो गूंगे, और किसी भी class में जाओ, कहीं भी मौका मिले, लिख लो, हर चीज लिख लो, dairy रखो, और ये दुनिया के successful लोगों की आदत है, इसको लिखो, दूसरा, try to increase your concentration, not by the meditation, meditation एक छोटा सा हिस्सा है, it's all about, ये सारा शीगूफाय की meditation करेंगे, तो एक आगर होंगे, नहीं, तुम्हेरे तुम्हारे जो मन का काम है ना, जिस दिन तुम्हें वो मिल गया, उस दिन तुम अपने आप क्या हो जाते हो, concentrate हो जाते हो, कोई है, जिसका उसके hobbies है, कोई है इस class में? और, हाँ बता तुम अपनी hobby बता singing है, तो उसमें क्या time देख के करती हूँ, पांच मिनट मैंने सबको पका लिया, अरे गाती चली जाती हूँ, दिवारे भले चाए चाटक जाए, इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन मन से गाती हूँ ना, हाँ, खुशी बहुत मिलती है, जिस काम में हम मन लग जाए और जिस हम बेशा, एक चोटी सी डैरी, डिजिटल हो, फिजिकल हो, लॉग बुक, अगर सक्सेस चाहते हो, किसी लंबे रास्ते पर यात्रा की है, अंधेरा बढ़ रहा है, शाम हो गई है, रात हो गई है, तुम बस में चलते चले जा रहे हो, ठीक है, लबास नहीं जाना है माल दो थोड़ी दर बाद ऊब होने लगती है, हम कहां जा रहे हैं, कुछ नहीं पता चल रहा है, कोई साइन बोर्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है, घना जंगल, अंधेरा, ट्रेन में जा रहे हो, तो थोड़ी दर बाद क्या होने लगती है, ऊब होने लगती है, कहां जा रहे हैं, शीपियस भी कुछ नहीं बता रहा है? नेटवर्क नहीं आ रहा है, क्या ओने लगता है, डर बेट जाता है. होता है है कि नहीं होता है? कभी हुआ है स्दूमे लोग साथ? किसी लंबी यात्रा प्र की गयो है साइन बोर्ट नहीं है कुछ नहीं दिखाई पड़ा है कितने किलोमेटर है तो खुद पूस्त है कि गलत रास्ते पर पहली बार कहीं जा रहे हो तो गलत रास्ते पर तो नहीं आ गए हुआ है कभी ऐसा हुआ है अचानक से बड़ी व्याकुलता होने लगती है तो ट्रेन में मैसूस होता है या ऐसे कोई पत्थर दिख जाए कि भई लबासना 32 किलोमेटर तो तुम्हें आप पहुंचने वाले बस 32 किलोमेटर वर बचाए ऐसी होता है एक्शुली में इस यूपी एससी है तो जब हम शुरू करते हैं पहली बार इस रास्ते पर जा रहे है क्या-क्या ये क्या में ग्जान लें लिए या सीग ये में जोगा आपकेंड़ा क्ल चार मेहने में त्यार में तयार हो सकता है क्या उप्ष्णल इजी होगा और क्यूंसा ऑप्ष्णल में जी होगा हिंदी में एक्जाम फोग कर你 कुल्टिन और तुम्हें लगता है कि तुम गलत कर रहा हो। होता है? गलत कर रहे हैं? नहीं यार, हिस्टी से सुल नहीं करेंगे. इस बार कुष्चन? फिर फोन करते हो किसी को, पता करते हो, कहीं वीडियो देखते हो. इस बार पॉलिटीकर कोष्चन बहुत कथी ना है. तो अचानक से कई तो यह सोचते वाए, यार, IS पहली, किसी यही तक सुन लेते हैं, कि पहली बार में किसी का IS नहीं निकलता है, यह तो सबसे खतानाक वाली थी, ठीक है, कि पहली बार में किसी का IS नहीं निकलता है, तो बोले यार, पहली बार में नहीं निकलता है, हम को अलग थोड़े रह प्राइकल देते हैं, आपको क्या करना पड़ेगा, अपनी logbook रखनी पड़ेगा, अगर तुम really में, खुद से success पाना चाहते हो तो, तो what is the meaning of logbook, daily activity को, daily activity को measure करना, daily activity, और इस activity में, आप कितनी देर सोए, कितनी देर जागे, कितनी देर आपने actual पढ़ाईगी, और वो भी कै से minutes में, 1440 minutes के against, यह productivity tool में मैंने सिखाया, आज से घंटे में बात करना बंद, 2024 में एक्जाम देना, 2025 में, जितने लोग ये बाते कर रहे हैं, सारे के सारे पिटेंगे, सारे के सारे उसमें जाएंगे काम से, we have only, days में बात करोगे, 365 दिन बचे हैं मेरे पास, 365 दिन बचे है 1440 minutes है मेरे पास, कितने, 1440, अब आज के बाद जब पढ़ने बैठोगे, तो सामकों कहता है न, 6 गंटे के मैंने time table बनाया, नहीं, 6 गंटे के against, तुमने कितने minute बढ़ाईगी, 50, 60 मिनट बैठे, और 30 मिनट तुमने mobile surf किया, कुरसी पे बैठे रहे, और अपने आपको बेक पहले तुम कैसे थे, और एक महिने में तुमने क्या change किया अपने अंदर, बता पाओगे, इस class में कितने लोग confidently बता सकते हैं, कि इतने minute मैं पढ़ाई करता था, इतने minute मैं ये काम करता था, मैं इतनी देर मेरा time waste हुआ, phone में मेरा इतना minute था, कितने लोग इस class में confidently बता सक परसेंटेज, कि मैंने क्या नया सीखा, एक महिने में आपको कुछ ना कुछ सो सीखना चाहिए था, कितने आपने answer लिखे, क्या measurement आपके, कितने words पे आपको चले गए, मेरा एक student रोज सुबह मुझे एक message भेजता है, sir आज मैंने इतने minute practice कर दी, आज मेरी writing इतनी speed बढ़ इसका एक ही काम है, तीन महिने से उसका constant message एक ही आता है, so logbook, अगर ये तुम सीख भेए, तो मेरी खाल से सबसे ताकतवर habit रहेगी, because तुम आगे जा रहे हो, या पीछे जा रहे हो, ये दो चीज़े हमारी जिन्दगी में सबसे आधा matter करती है, हम, हमें दुनिया में किसी स motivation लेने के ज़रूरत नहीं है, ये बात याद रखना, हम self motivated है, कब motivate होते हैं, तुम last time कब बहुत खुश हुए थे, चलो आप बताओ, last time कब तुम्हें लगा कि तुम बहुत खुश हुई हो, किसी भी चीज़ के बारे में बात करो, क्या हुआ था ऐसा, खुशी का मतलब जो तुम्हारी व्यक्तिकत हो, वो तो सामुहिक है, खुशी यहाँ पर बात करो हुआ व्यक्तिकत, परसनल, तुमने कोई ऐसा काम कर लिया हो, तुमने कोई ऐसा task दिया गया हो, तुमने कोई project पूरा कर लिया हो, कोई भी चीज, कभी नहीं, जुन्दगी में board का exam दिया हो, घ यह किस बात के लिए? और घर का कोई काम नहीं करती? मालो जिसे तुम बिल्कुल नहीं करती तो और अची बात है. मालो किसी दिन तुमने कर दिया, तो पूरा घर चक्कर खा जाता है. तो बहुत तारीफ होती होगी. इसका मतलब क्या है? हम depressed और हम motivate दोनों अपने तरीके से हो इसे घंटे पढ़ा, या मैंने 360 मिनट पढ़ा या कुछ है इस तरह सब नहीं पढ़ाईगी. और अगले हपते, तुम 6.5 आवर्स तक पहुँच गए. For example, so यह तुम्हें क्या करेगा? तुम्हें boost देगा. कि मैंने 30 मिनट एक्स्ट्रा पढ़ाई की पिछले बार से. लेकिन अगर तुम लॉग बुक नहीं रखोगे, तो पहले 2-3 महिने किसी भी कोचिंग में जाते हो, जो शोस रहता है, वो बाबू टाइप होते हैं, सपने क्यूंङed होते हैं इतने जाधा, फिर जिस गाड़ी के तुमने सपने देखे तो टायर पंचर होने शुरू हो जाते हैं. इसमें तुम्हें यह बचाता है. tomar को एक दोस्त है, वो कंटाला टाइप का आदमी हर 30 मिनट पे आ कि तुम्हाना दरवजा खट खटा देता है, ले होगे क्योंकि तुम्हें तो पढ़ना है लेकिन अगर logbook तुम्हारे पास नहीं है तो फिर तुम कभी भी अपना measurement नहीं कर पाऊगे तो आगे तुम्हें अगर सक्सेस पानी है तो यह मैंने जो पांच चीज़े बताई है उसको अपनी हैबिट पहला चीज अपनी पर्चेजिंग पार पारड़ी बढ़ाओ और कैसे बढ़ेगा क्लास में जब भी बैठो राइटिंग करो कई भी बैठो दो साल के लिए गूंगे हो जाओ तुम्हें बोल लिखने कर linha के होते हैं तोटल है तो आप लिखने की अदर डप्लप करो active रहो हर चीज को documented करने के आदथ डालो दूसरा concentrate रहो और concentration के लिए अगले साल के लिए अपने target को छोड़कर सबकुछ अपनी जिंदगी से उटा दो ठीच है झाह और कोई कुछ नहीं करना थी नोट तुम्हारे LW में आई है, more than enough है but the thing is, तुम्हारा time ही manage नहीं हो रहा है तुम्हें अपनी success, अपनी failure, हमें failure का भी जानना बड़ा जरूरी है अगर हम failure identify नहीं कर पाते हैं हम success के बारे में बात करते हैं, failure के बारे में बात ही नहीं करते हैं अगर आप failure identify नहीं कर सकते, तो आप कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आपको अगर कोई चीज रोक रही है तो वो आपके आसपास ही मौझूद है या आपके अंदर है आप बस उसको देखनी पा रहे हैं आपको पता नहीं चल आपका phone कितना देख, आपका time खाता है, दोस्स कितना, relatives कितना तो आपको उनको क्या करना पड़ेगा, धीरे धीरे हटाना पड़ेगा और अगर आप ये कर लेगाए, तो features बहुत available है, knowledge बहुत सी available है, सब चीज़े smooth हो जाएंगे हम इसको छोड़कर, seminars में ज्यान क्या लेते हैं, सर बुक्स बता दीजे, कौन है, विपिन चंद्रा, शेखर बंदुपाद्या चोड़कर, कौन modern इंडिया लिखेगा भाई ये दो किताबे हैं, उसमें से कोई एक तुम्हें पढ़नी है, उसमें नया ब्रह्मग्यान क्या दूँ, सुन तो चुम चुके होगे कई बार, 4000 वीडियो तो मेरे है, NCRT इस इंपोर्टन है, वो भी नई इंपोर्टन है, कई बार सुन चुके होगे, अब तुम्हारे सामन कर जाते, more than enough, अब कोई question है तो पूछे, बताएं, बहुत आसान है, आज के बाद ये भी जो इन्होंने कहा, बहुत मुश्किल, ये कहने जा रही थी, कि ये जो approach है, बहुत मुश्किल है, हाँ, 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 इस संसार में जो कुछ भी होता है न, अच्छा या बुरा, हर चीज का reason, बिना reason के वो चीज नहीं हो सकती, जब तुम log book रखना शुरू कर दोगे न, बिटा, एक हपते में कोई चमतकार नहीं होता है, तुम personality बनाने जा रहे हो, वो example मैं लेता हूँ न, ताज महल वाला, क जो महमान आते हैं, आई गुपता जी का मकान दिखातने, दो महीने मगने बनाए, कभी दिखाने गए, क्यों, विचारे उनने भी तो बनवाया है, हो सकता अपनी मुमतापश के चकर्म उनने भी बनवाया, कभी पूच के देखो उनकी भावनाओं को, कभी देखने गए, क् वो मकान है, शिल्प नहीं है, तुम इंसान हो और तुमें शिल्प बनना है, तु परसिनलिटी की बात होती है न, आज आप एक बहुत कॉमन इंसान हो, तुम जब यहाँ आए तो तुमने सबस्यादा फोटो किसकी देखी? अरे, मेरी तो ही नहीं है यहाँ पर, हाँ, किसकी फोटो सबस्यादा देखी? जब वहाँ इंटर कर रहे हुआ, मेट्रो से उतर के? हाँ, रैंक वान, देखी? अरे, मारो गोली उस पर, थोड़ी देर के लिए हमें, शुतिक फोटो देखी? देखी? आज से दो साल पहले उसक की फोटो क्यों नहीं देखी? क्यों? हाँ, यह प्रॉसेस है, यही ड्रीम है, और इससे पहले तुमने लास्ट ये वो फेल कर गई थी, तब तुमने देखी थी? क्यों? थी तो, एक्जाम दिया था, एक नमबर से रह गई थी? क्यों? क्योंकि सक्सेस की फोटो लगती है. मैं एक एरी का टाइम पता है कि चार साल, पांस साल से सर पटकना, नहीं पता ना। इस्सक्सेस अंडर ग्रांड होती है. सक्सेस क्या होती है? अपने आपको बनाने का नाम होती है। और जितनी बड़ी शक्सेस होती है, उतना जादा तुम्हे लोग याद रखती हैं. मैंन उसने में तो UPSC क्रियल किया, but the thing is, कि आप जितने बड़े सपने के लिए जाते हो, आपको purchasing power parity उतनी ही बड़ी करनी पड़ती है, तुम्हें अंदाजा है उसने कितने pages लिखे होंगे, तुम्हें उसकी success के बारे में पढ़ा, हर कोई बता रहा है, पोटो लग रही है, तुम्हें कभी देखा कि उसने कितने pages लिखे, कितने pressure को उसने deal किया, तो अगर तुम ये मंतर मेरा आज सीख गए, purchasing power parity बढ़ाना, सपने खरीद लोगे, और जो तुम ये सोचते होंगे, सपने देखे जाते हैं, तो हर कोई सपना देख रहा है, जाके देखो कल मैं रात से गुजरा था, तो वहाँ कश्मीरी गेट पे लोग सड़क की इनारे सो रहे थे, मैंने वीडियो बनाई है, तो लाइन से सो रहे हैं, यार वो भी सपने देख रहे हैं, कौन है जो सपने नहीं देखता, जो सपने आज से एक मंत्र देख रहा हैं, सपने खरीदे जाते बच्चे, और जब चोई सीज खरीदी जाती है, उसकी कीमत दी जाती है, और नोकिया ग्यारा सो की कीमत और आईफोन तेरह की कीमत एक बराबर नहीं हो सकती, और तुम आईएस बनने जा रहे हो, तुम देश का सबसे बड़ा ड्रीम खरीदने जा रहे हो, और तुम अगर उमीद कर रहे हो, कि नोकिया ग्यारा सो की कीमत लेके जाके, तुम आईएस बन जाओगे, तो भूल जा इसको, भूल जा इसको, ठीक है कई बार तो लोग यही सरकारी नौकरी पाने के चक्कर में सोते हैं कि जैसे ऐसे सिक तैयरी कर लिए हैं एक बच्चे ने उससे पूछा किसा जीएस में बाग्रफी पढ़ नहीं है ऑप्शनल का तो ही जाएगा ना हमने का तुम्हारा तो बिल्कुल होगा ऑप्शनल यह स्थिति हो गई हमारी तो बेसिकली उनको यह वाला फंडामेंटल नहीं पता है पर्चेशिंग पार पारटी अब तो तुम्हारे खाल से समझ गए होगे तो इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा पर्चेशिंग पारटी कैसे बढ़ेगी कमाने से और कमाओगे क अब अब हैबिट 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 तुम्हारे पर्च में होना चाहिए हैबिट अगर सुबह जल्दी उठना पड़े उठूंगा है अच्छी रखनी है पता चला कई लोग के मैसेज आते हैं सर तब्यात बहुत खराब है हर महीने बीमार पड़ जाते हैं तो पता आला दस कोई कमी नहीं तो हर मिनट की कीमत है बैटा हूँ सभी लोग की कुल सभी कीमत से भी ज्यादा है लेकिन फिर भी आज वो रैटिंग करता है लॉग बूक रखता है वह कभी उसकी बुक पढ़ियेगा तो वह तस दस मिनट के टाइम टेबल बनाता अ तो आपको consistency लेकर आनी logbook रखना है और कोई भी चीज तोहाँ साथ अच्छी हो रही या बुरी हो रही है एक बात बस ही एक बात याद रखना बिना कारण के और नहीं हो रही है और जितना मैंने experience किया है 90% कारण आप होते हैं sorry to say but this is a bitter truth दुनिया में आपको रोकने वाला अगर कोई सबसे important success है तो वो आप हैं आप logbook रख लिजे productivity booster में तो प्रूब करके दिखा दिया इस दुनिया में अगर कोई आपको हरा सकता है तो वो सिर्फ आप हैं दुनिया में कोई ऐसा वेश्टि न भेपको हरा दे यह सब कहने की बात हैं कि पापा support नहीं करना है तो मांग क्यों रहे है और मांगने से आज तक किसी को कुछ मिला है, भीग छोड़ कर कुछ नहीं मिला, तो bigger are not choosers, तुम तो choose करने आए हो ना, एक कहावत होती है na, bigger are not choosers, भिखारी कुछ चीज चुन नहीं सकता, अगर तुम भिखारी हो, तुम्हारा वेक्टर तो यही है, तो तुम चुनने कहा से आए हो, और अगर तुम चुनना चाहते हो, चुनने का मतलब, कि यह तेरा सो लोकर से मुझे अपनी seat छीननी है, तो उसके लिए तुम्हारा attitude भी क्या होना चाहिए, अलग level पे होना चाहिए, तुम्हें अपने पर्स में क्या लेकर आना है, तो पर्स कौन है, तुम हो, और तुम्हें अपने अंदर क्या डालना है, जैसे उसके पर्स में अमीर आदमी credit card, debit card, cash, 2000 की note होती है न, तो पूसता नहीं है, कितने का है, pack करो, pack करो, उसको मुझे जो पसंद मैं ले लूँगा, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं, life में वो throughout अपने आपको इतना मजबूत ब यार है, फिर वो ISP पकड़ लेते हैं, select, फिर मन करता है तो अमेरिका भी चले जाते हैं, Silicon Valley कहा हो, जाके किसी company के CEO बन जाते हैं, पुरी दुनिया में पता जला, 3000 क्रोन रुपए चल रही है, तो कहां से निकल कर आ रहे हैं, वो कुछ ऐसे process में डाल लेते हैं, कि उनको success habit क पर्स मानो, और तुम्हें अपने अंदर क्या डालना है, habits, find out the list, कौन सी चीज है, जो तुम्हारे लिए लिए पड़े, जैसे रात में तुम क्या देर तक पढ़ाई कर पाते हो, सुबह जल्दी उठके पढ़ाई कर पाते हो, देर तक पढ़ाई कर पाते हो, लोगों के सा कागज, visiting card, पुराने बिल, उसमें पैसा नहीं होता है, पैसा 10 की दो नोट होती है, लेकिन वो कागज बहुत भर्स के रहा चलते हैं, नोटिस किया तुमने, उसकी कोई value, नहीं, तुम अपने अंदर कागज मत भरो, रद्धी मत भरो, ठीक है, अगर तुम्हें web series देखने और कोई decide नहीं कर सकता, और जब आप कारण ढूड़ोगे, तो सिर्फ आप ही हैं आपको हराने वाले, दुनिया की कोई ताकत नहीं है, ठीक है, चली, और कोई question, जब हम करते हैं, हम इसलिए करते हैं, क्योंकि हमें financial support चाहिए होता है, तो आप हर महीने job ऐसी करो कि इसमें कुछ पैसे बचा सको, और अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम्हें financial support नहीं कर रहा है, तो तुम्हारे पास इतने पैसे होने चाहिए कि कम से कम six month minimum, आप full time पढ़ाई के लिए पैसे निकाल सको, जैसे मालो आपका खर्चा 12,000 रुप नहीं, आगे बुलो, minimum two years, पहले तुसको correct करो, minimum two years, reason, UPSC में current affairs नहीं पूछा जाता, और तुम्हारे दूसरा मैं भ्रम तोड़ देता हूं, current affairs नहीं पूछा जाता, नहीं पूछा जाता, current affairs कई तरह के होते हैं, current affairs events होता है, यह जितने छोटे-छोटे exam होते हैं, one day year, तो जो तुमने एक साल कहा यह उनके लिए, अभी थोड़े दर पहले बताया था ना, कि हम IS बनना चाहते हैं, लेकिन हमारा mindset कहीं और होता है, वो जो एक साल का कौन राष events पूसता ही नहीं है, UBSC जो है, वो issues पूसता है, और issues बेटा, उठा के paper देख लो, तुम्हारे पैदा होने से पहले के भी होंगे, क्या भारत में नदियों को जोड़ दिया गया, यार बहुत पुराना project है, क्या पाकिस्तान के साथ हमारी जितनी भी नदिया है, उसके अच का मुद्धा निपट गया होगा, क्यों, हो गया होगा, नहीं हुआ, अरे, बड़ा लेट चल रहे है, क्या हमारे यहां ग्रामीड इस्तर पर जो महिलाओं को शक्तिकरण होना था, वो बलवंतरा मेहता कमेटी में बोला था न, तो हो गया होगा, सारी महिलाओं को तो नहीं हुआ, अरे, ऐसा कैसे हो रहा है, नदियों का जल सच्छे हो गया होगा, नहीं हुआ, अरे, भूमी सुधार, अंगरे जो कार्णमालिस के जमाने का है, आजादी से बहुत पहले का, वो तो होई गया होगा, सारे जितने भी किसान है, सब को उसका डॉक्यमेंट मिल ग लोग तंत्र हमारे यहां ग्राउंड लेवल पर आई गया होगा, सभी को जैसे अभी इस क्लास में मैं पूछ लूँ, हमारे बच्चे ट्वल्थ करके आए, जब प्रियम्बल खड़ो के बता दो तो, फंद्र अगस तारी यार, थोड़े सी इज्जत रख लेना, प्रियम् बता बता तुम बताओ, प्रियम्बल बताओ, सुनो, हाँ, यह तो अबराहम लिंकन की परिभाशा है, प्रियम्बल प्रस्तावना समिधान की, इमानदारी से बता कि इसको इसको नहीं पता है, एक्जैक्टली क्यों होती, बाबा साब ने एक एक शब्दों में अपना खू इस नाट बाट की वर्ड्स, ठीक है, मतलब आपका अगर कोई नाम है ना, तो नाम पूरा लिया जाएगा, ठीक है, तो नाम पूरा लिया जाएगा, तो अगर कोई अधूरा नाम ले, तो आप उसको डाटेंगी ना, कि अब्रिवेशन गलत आप कर रहे हैं, तो प्रस्तामना के बारे में नहीं बात हमें पता है, और हम अपने आपको तिरंगा लगा रहे हैं, हम ये सारी सीज़ें कर रहे हैं, तो हमारे बाबा साब ने हमें कई लोग अंदोलन में भी चले जाते हैं, उनको पकड़ किस दिन पूछ लेना, बोले समिधान के कितने भाग हैं, तो तुम बताओ तो, तो मुझे बताओ प्रस्तामना हमें नहीं पता, बहुत लोग घबरा रहे हैं कि मुनको पूछ ना लो, ठीक है, आँखो में बता रहे हैं, डर दिखाई पड़ रहे हैं, क्यों? क्यों? ये question important है, ये question important है, ये question important है, सो जब आप उस पर आओगे तो आपको पता चलेगा मुद्दे क्या हैं, तो मुद्दे कम से कम दो, और दूसरी बात, UPSC, current नहीं पूछता है, इस्टैटो डानमिक पूछता है, इस्टैटो डानमिक, डानमिक का मतलब जो कतिशील है, हो रहा है, लेकिन वो कहता है कि किसी student पर समझ होनी चाहिए, जै क्या है, कोशन आए हुआ प्री में, क्या कहता है, क्या सामाजिक नहाए, क्या आर्थिक नहाए, किस तरह के नहाए की बात कहीं गई है, तो नहाए तो कहीं प्रकार के होते हैं, तो क्या सामाजिक नहाए, आर्थिक नहाए, माली जै आपने सामाजिक नहाए दे दिया, लेक है समाज में जुड़ते हैं और समाज से क्या बनता है राष्ट बनता है हम 26 जनवरी 15 अगस्त मना लें तो क्या उससे राष्ट बन जाएगा तो राष्ट तो रोज बनता है ना, और राष्ट लोगों से बनता है, हम राष्ट सरकारों से बनवाते हैं, हम राष्ट सरकारों से बनवाते हैं, और राष्ट लोगों से बनता है, मुझे वहां मतले जाओ, लेकिन एक छोटी सी कहानी है, कि UPSC स्टाटो डानमिक बात करता ह यहनी हर चीज के पीछे का कारण और static part आपके लिए बहुत important हो जाता है तो अब से याद रखना एक साल नहीं, minimum दो साल जो रहा है और उसके basic reasons, वो यह पूछता है आगे कोई question? It's a very good time, the first year you have to go with concepts किसी भी subject को जो internet पे दिया हुआ है उसके साथ मत जाना पहले अपना जो fundamental five है, fundamental five, history, geography, politics, economics and science उसके base NCRT से शुरू कर दो and try to understand the subject, understand मतलब try to develop a love toward your books and your subjects अपनी किताब और उसके विशे के लिए एक प्यार पैदा करो प्यार का मतलब जैसे आज हमारी यहाँ प्रस्तावना की बात हुई आप मेंसे कई लोगों ने DP लगाई होगी, कई लोगों ने अपने घर में जंडा भी लगाया होगा कई लोगों ने रास्टगान के लिए पुरा महौल बना लिया होगा देखो हमने भी classroom में महौल बना रखा है लेकिन आप मेंसे कितने लोग प्रस्तावना के बारे में जानकारी रखते हैं कितने लोग सम्मिधान के मूल करतव्यों के बारे में जानकारी रखते हैं जो हमें fundamental duties के बारे में कहा गया है जो नागरिकों के लिए यह क्या है, UPSC सिर्फ एक line है एक line में UPSC है अगर UPSC crack करना चाहते हो तो automatic process है to know your country it's only your UPSC it's equal to UPSC और कुछ नहीं है, कोई सलबस नहीं है भारत एक राजनाती की काई है political unit है, एक historical unit एक geographical unit है, social unit है economical unit है, cultural unit है तो जब भारत को इस तरह से समझना शुरू करोगे, एक urban unit है, एक rural unit है भारत कई हिस्सों में भाजित है, जब भारत को तुम समझना शुरू कर दोगे और जब तुम्हारी किताबें तुम्हारी सडकों पर, college में, तुम्हारी life में उतर आएंगी कि यहाँ भीड क्यों है, यहाँ pollution क्यों है, यह सरकार अच्छा क्यों नहीं कर रही है जब यह क्यों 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 चलने शुरू हो जाएगा ना, उसे दिन तुम्हारा UPSC में selection automatically, तुम इस प्रक्रिया के अंदर आ जाओगे, जब तक यह नहीं है, तब तक किताबों को क्यों गिनते रहो, तब तक गिनते रहो पेजेस को गिनते रहो तब तक कोई प्रक्रिया नहीं शुरूँगी और यह मैं नहीं, यह Tina Dabi कह रही है ठीक है, तो भारत को जिस दिन तुमने अपनी कंट्री को जानना शुरू कर दिया, UPSC शुरू शुरू उस दिन UPSC तो तुमारी किताबे तुमारे डेस्स से निकल कर तुमारे जीवन में फैल जाएंगी जब तुम आओगे, कि दिल्ली ही क्यों पढ़ने आना पड़ता है बिहार में मुझे क्यों नहीं एजुकेशन मिल रही है मुझे राची में एजुकेशन क्यों नहीं मिल रही है मुझे भागलपूर में एजुकेशन क्यों नहीं मिल रही है तो जब यह क्यों जब जाओगे तब उसके पीछे push or pull factor ढूणोगे जब तुम push or pull factors जूणोगे तो तुम्हें migration पता चलेगा, जब तुम्हें migration पे जाओगे तो तुम्हें economics पता चलेगा, जब तुम्हें economics पता चलेगा, जब तुम्हें कास्ट पता चलेगा, जब तुम्हें कास्ट पता चलेगा, जब तुम्हें social structure पता चलेगा, और जब वह भी नहीं रोख सकता, बस हम इसको छोड़कर एक ही question पूछते हैं, हजारों की संख्या में message पढ़ाओ, सर कौन सी किताब पढ़ें? क्यूं पढ़ें किताब? क्यूं पढ़ें किताब? आप ऐसे question पूछते हो, किसी से बसड़े पे मिले, या railway station पे मिले, तुमारी जन्म जन्मांतर की दोस्त बन जाएगी है, दोस्त बन जाएगा, नहीं बनेगा न? पहले बात होती है, नाम पूछा जाता है, होबी जानी जाती, किताब भी ऐसे ही होती है, पहली मुलाकात में किसी की नहीं होती है यह बाद ध्यान रखना पहली मुलाकात में किसी की नहीं होती है हाँ तो तुम्हारी किताब छीन के यहाँ कोई नहीं भाग रहा है किताब ऐसी चीज ही है कि कोई किसी के विद्या चुराई नहीं जा सकती हमारे शास्तरों में ये बात लिखी गई है, चलें, और कोई कुश्चन? हाँ, बताएं अपके लिए, मास चुरू करें CSAT, बहुत easy है, qualifying है, इसमें तीन portion बहुत important है, एक तो basic math, NCRT की 6 से लेकर 8 या 9 तक की आप खुशन लगड़ा लो हाँ, तो math नहीं आती है, reasoning अच्छी होनी चाहिए, and reasoning is all about CSAT में एक बहुत important fundamental miss है, कि वो non mathematical background को math पढ़ा रहे हैं, तो वो actually math आती नहीं है, ये डर एक पैदा किया गया, reasoning होती है, reasoning का मतलब होता है, find out the reasons, and IS officers को reason find out करना पड़ता है, IS officer को, जैसे उपर सरकार ने कहा कि फ़ाई फलाना के लिए program है, so उसको reasons identify कि ये program इसके लिए क्यों बना है, reasons identify करने पड़ते हैं, ये program जमीनी इस्तर तक कैसे ले कर जाए, so it's all about reasoning, और उसको धेर सारे data पढ़ने पड़ते हैं, so data interpretation, DIG से बोलते हैं, that's very important, दूसरा comprehension होता है, तो comprehension का मतलब होता है, बड़ी बात को पढ़कर, छोटे-छोटे points निकल लेना, तो ये अगर दो-तीन चीज़े तुम्हारे पास हैं, तो CSAT बहुत आसान से निकल सकता है, कुछ जादा उसमें सरदर्द नहीं है, and last my practice is everything, क्या के बारे में, NCRT, किसी चीज़ को जानने का पहला सिधा, तुम मुझे बताओ, तुमने अभी motorcycle सीखी है, motorcycle चला ले तो, पैदा होने के तुरंट बात चलाई होगी, अच्छा, बड़े होके चलाई थी, कौन सी, इनका question है, कि किसी चीज़ में, बलब, base कैसे बनाए, से पहले cycle सीखी थी, cycle सीखी थी, सबसे कठीन काम दुनिया में cycle सीखी, मैं गिराओं बहुत बाहर, ठीक है, तो cycle के लिए क्या किया था, किसी का सहारा लिया, balance के लिए, पहले balance नहीं बन रहा होगा, पहले पूरा ध्यान होगा कि बस गिरे ना किसी तरीके से, गिरे विरे भ बहुत कठीन है, बोला नी, नी, टीचर का काम यहीं होता है, किया दर ओन नी, हो जाएगा, भरुसा दिलाए, लगा बेटा तो तुम्हें लगा, अकेले हो चलाने का करें, लेकिन फिर तुमने क्या किया, तुमने किया, सोड़하게 जब घुरे थे, फिर अगले दिन उठाई होगी cycle, इसको बोलते हैं, धैरिया, ठीक है, तुम्हाजी life से सिखा रहा हूँ, यानि फिर दुबारा करना है, अपने dare पे काबू पाए, चोट लगी, कोई बात नहीं है, फिर दुबारा चले, फिर तुमने क्या किया, practice किया, तीसरी चीज, practice, when you start reading book, practice, writing, practice, answer writing, practice, फिर क्या हुआ, you started learn the balance, right, फिर तुम्हें समझ में आया, कि balance कैसे बनाते हैं, सो practice क्या होता है, practice जवाब करते हो, तो आपकी skills develop होती है, जैसे आज आज आप answer writing करोगे, सब लग रहा है, बहुत खराब लिख रहा है, तो आप डेर के मारे क्या कर देते हो, ल अच्छा, एक बाब बताओ, एक coaching class तुमने जोइन कर ली होती है, उस समय, how to ride up ice clear, और मैंने उस पर 400 page का व्याख्यान दिया होता, कि देखे बटा, ये पहिया होता है, ये rotational friction होता है, ये center of gravity होती है, ये gravitational forces है, ये alignments है, मैं तुम्हें sketch बना के दिखाता है, तुम्हारे skeleton का सीख जाते है, cycle जलाना, सो जो तुम बात कह रहे हो, उसके लिए बहुत एक अच्छी बात कही है, कि जिन ढूंडात इन पाईयां, गहरे पानी पैट, और मैं बकुरा बुड़न डरा रहा किनारे बैट, यानि अगर मोती पाना है, तो तुम्हें गहरे पानी में डूबना पड़ेगा, the best, last time क्या सिखा कर गया था, best approach to learn anything, start learning, ठीक है, मेरा बहुत एक favorite quote है, just, Nike use करता है, do it, अगर किसी चीज़ को सीखना चाहते हो, तो सीखना शुरू कर दो, अगर किसी चीज़ को सीखना चाहते हो, if you want to learn anything, start learning, actually में जब हम अपने आपको evaluate, अरे, ये सई सीखना है, गलत सीखना है, तुमने cycle के समय ऐसा किया था, कि तुमने ये cycle ठीक है कि नहीं है, इसका central gravity कहीं proper, मम्मी ने गलत cycle तो नहीं दे दी, ऐसा कुछ किया था, किया, मन था, इच्छा थी, जरूरत थी, सीखना है, या जाके पहिए नापे थे, वजन देखा था, gravity align की थी, तब cycle पे बैठे हो गए, तुम्हें पता चल गया था या मम्मी ने बताया था, तो teacher बताएगा, तो teacher बताएगा, mentors बताएँगे, कि आज तुम्हें लॉग बुक प्रॉपर भरी की नहीं भरी, आज तुम्हें सही तरीके से पढ़ाई की की की, सिंपल सा फंड है, तो यही एक process होता है, और तुमने actually में कब सीखा, जब तुम cycle regular चला रहे थे तब सीखा, या जब तक तुमने डर के मारे किनारे रहे तब स पहला क्या बताएगा होसला रख, रास्ता है, और दूसरा कि सही चला रहे हो या नहीं चला और हमसे गलती होती है, तो कई बार हम भी कहते हैं, शाबाज बेटा, answer लिखो, हमें पता तो गोबर लिखा है, लेकिन हम कहते हैं, good, try, keep trying, पैंट उठा है इस ने, यह तो कसम खा के बेटा हुआ था, पहली बार ही साहित लिखेंगे, जब लिखेंगे तब, कई बार तो बड़ा एंट, हैट के लोग लिखते हैं, तो लगता है, इसके बार डॉक्यमेंटेशन जा जाके रखाएंगे, लंदन में रखाएंगे, भाई सामने लिखा है, ठीक है, तो ऐसा न में भी चौड़ी की तीन और को भी फाइलाइस करिए, ठीक है, और तीन और फाइलाइस करने के साथ साथ उसके अपना फोकस करिए, उसके कोश्चन पेपर लेकर आई प्रीवियस, जो आपका हो उसको आप चूस करिए, मैंने बताया था, टीचर अविलेबल है की नहीं है, बुक्स मेरी लेक्विज में अविलेबल है की नहीं है, यह आपको ध्यान रखने की जरूरत है, ठीक है?